अगर आप प्यार की डेफिनेशन को समझते हैं और आप जानते हैं कि किस तरह से कपल साथ में रहते हैं, साथ में आगे बढ़ते हैं लाइफ में, तो आप ये भी समझते होंगे कि हर कपल की अलग ही एक केमिस्ट्री होती है, एक अलग बॉन्डिंग होती है, एक अलग इक्वेशन और एक अलग फ्रीक्वेंसी होती है जिस तरीके से वो दुनिया भर से या खुद के साथ रहते हैं। ऐसे में Kashmera को लगता है कि अभिनव और रुबीना एक बहुत ही बोरिंग कपल है। जी हाँ, क्या कह रही हैं Kashmera यहाँ पे बताते हैं आपको इस वीडियो में। Hello, this is Lisa Gangwani और चैलेंजर बनकर घर में पहुंची हैं Kashmera शाह। हालांकि उनका टारगेट तो जास्मिन है, लेकिन यहाँ पर ऐसा लग रहा है जैसे Kashmera करना चाहते हैं रुबीना और अभिनव को टारगेट। हम आपको बता दें ये शायद कैप्टनसी के बाद की बात हो रही है क्योंकि ये लेट नाइट मसाला में दिखाया गया कि Kashmera बोल रही है Vikas से कि भाई मुझे तो ये कपल बहुत ही बोरिंग लगा, मतलब क्या ही है ये दोनों, दिन भर बस आपस में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे, टास्क में कोई जील नहीं, इतना बोरिंग कपल मैंने आज तक नहीं देखा है। उस पर Vikas कहते हैं कि भाई Kashmera, अभिनव इंडिविजुअली बहुत अच्छे हैं, रुबीना भी इंडिविजुअली बहुत अच्छी है और मुझे तो कपल में ऐसे कोई इशू नज़र नहीं आते। तो सबसे पहले तो हम Kashmera आपको ये बताएं कि ये कपल जजमेंट शो नहीं है। पहले तो बोला जाता है कि रुबीना अभिनव अलग-अलग से खेलें और फिर अगर वो लोग किसी चीज़ पे स्टैंड ले लेते हैं साथ में तो आपको लगता है कि वो एक बोरिंग कपल है। ऐसे कैसे चलेगा? मतलब घर में रुबीना अभिनव के अलावा या तो किसी के पास कोई टॉपिक नहीं है या फिर इन दोनों को टारगेट करने में सब इतना बिजी हो जाते हैं कि खुद का गेम देखना भूल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर, अ, Kashmera ये भी बोलती हुई नजर आती है कि रुबीना तो गेम इस तरह से खेल रही है जैसे उनके हाथ में ट्रॉफी ऑलरेडी पड़ी हुई हो और मुझे मज़ा तो तब आएगा जब इसके हाथ से ट्रॉफी खींच कर लेकर जाऊंगी। कई मौक़ों पर हमने देखा है कि रुबीना किस तरीके से फाइट करती हुई नजर आती है नॉमिनेशन के लिए भी। ऐसा तो कहीं पर भी नहीं लगा कि रुबीना के हाथ में ट्रॉफी पड़ी हुई हो। यहाँ तक कि जब राहुल की एग्जिट हुई थी और चैलेंजर्स की एंट्री हुई थी, ज-, जिस तरीके से वो राहुल के एग्जिट के बारे में डिस्कस कर रहे थे, रुबीना एजाज से ये कंसर्न भी शो कर रही थी कि आप राहुल के शो छोड़ने के बाद ऐसा लग रहा है कि हम लोगों को ये शो भीख में मिल गया है। तो एजाज ने उनको कहा था नहीं, राहुल की अपनी गलती है, ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा है। यानी कि, अ, Rubina is very conscious about her image that is going outside. ऐसे में वो अपने आप को, अ, अ, जो है ऑलरेडी डिक्लेयर्ड विनर नहीं समझ रही हैं। लेकिन अगर Kashmera को ऐसा लग रहा है तो I think this is Kashmera's problem. और ये जील उनके अंदर कि वो रुबीना से ट्रॉफी छीन के जाएंगी, इससे बेटर अगर वो ये कहती कि मैं बिग बॉस के स्टेज से ट्रॉफी लेकर जाना ही चाहती हूँ, चाहे कोई भी सामने हो, तो ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़्यादा स्पोर्ट्समैनशिप स्पिरिट लगती, क्योंकि ये game is not Rubina versus housemates, ये गेम है bigg boss 14 का। तो bigg boss 14 कौन जीतेगा उस पर कॉन्सेंट्रेट कीजिए Kashmera, कहीं रुबीना के पीछे पीछे चलते हुए आपका गेम भी सभी की तरह खराब ना हो जाए। क्या कहना चाहेंगे आप लोग, जल्दी से लिखकर बता दीजिए मैं कमेंट सेक्शन में। साथ ही मैं चैनल देखते रहिए क्योंकि ऐसी खबरें एक्सक्लूसिवली हमेशा हम आप तक पहुंचाते रहेंगे।